नमस्कार दोस्तों, मैं CA neeraj sharma आपका स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल rg ca gyan के ऊपर। हमने लास्ट क्लास में Admission of Partner Chapter की शुरुआत की थी, जिसमें हमने पढ़ाई की थी कि कैसे new profit sharing ratio calculate किया जाता है एंड सेक्रीफाइसिंग रेशियो के लिए मैंने एक आपको क्लास का लिंक भी दिया था, जिससे कि आप सेक्रीफाइसिंग रेशियो के बारे में समझ सकते हैं और थोड़ा कैलकुलेट कर सकते हैं। उसके बाद में अब हम शुरू करने वाले हैं कि goodwill कैसे डिस्ट्रीब्यूट होगी जब कोई नया पार्टनर आता है तो पुरानी जो goodwill दिखाई दे रही है फर्म के अंदर उसका क्या ट्रीटमेंट होगा, और जो नया पार्टनर आ रहा है goodwill के अमाउंट के बराबर पैसा लेकर उसका क्या ट्रीटमेंट होगा, वो हम अभी समझने वाले हैं। प्लस में अगर goodwill बुक्स के अंदर दिखानी ही नहीं है, यानी जब, अ, पार्टनर्स चाहते ही नहीं है कि goodwill बुक्स के अंदर दिखाई दे, तब उस केस में क्या किया जाएगा वो भी हम अभी करने वाले हैं। तो आइए शुरू करते हैं क्लास को। क्वेश्चन से शुरुआत कर रहा हूं कि, अ, क्वेश्चन से ही समझने की कोशिश करते हैं कि क्या-क्या इसके अंदर टॉपिक्स आने वाले हैं। Vijay and Sanjay, Vijay and Sanjay are partners in a firm. Vijay और संजय दो पार्टनर्स हैं और संजय दो पार्टनर हैं जो कि प्रॉफिट और लॉस थ्री बाई फाइव और टू बाई फाइव के रेशियो में शेयर करते हैं। तो they decided to admit Ajay. उसके बाद में इन्होंने एक पार्टनर अजय को एडमिट करने की एडमिट किया है फर्म के अंदर, जिसका शेयर रहेगा one fourth share in profit, one fourth share रहेगा प्रॉफिट के अंदर, प्रॉफिट्स के अंदर वन फोर्थ शेयर इनका रहेगा। अब Ajay brings one, uh, Ajay brings in rupees thirty thousand for capital and the requisite amount of premium in cash. तो कैपिटल भी लेकर आएंगे अजय तीस हजार रुपए की, और उसके बाद में कहा है कि requisite amount of premium in cash, यानी कि goodwill प्रीमियम जो है वो कैश में लेकर आएंगे अपनी कैपिटल के अमाउंट के साथ में, यानी कि जितनी भी रिक्वायर्ड अमाउंट है goodwill की वो अमाउंट कैश में लेकर आएंगे अजय। उसके बाद में थोड़ा आगे क्वेश्चन को पढ़ते हैं। Goodwill of the firm is valued at rupees twenty thousand.
फर्म की goodwill है ट्वेंटी थाउजेंड एंड जो अजय है उनका शेयर है वन फोर्थ। तो अजय के हिस्से में कितनी goodwill आएगी, जितना अमाउंट वो कैश में लेकर आएंगे। यहां पर फाइव थाउजेंड रुपीज की goodwill के बराबर अजय को कैश में पैसा लेकर आना पड़ेगा। The new profit sharing ratio is two is to one is to one. तो तीनों का नया रेशियो भी दे दिया गया है। Vijay and Sanjay withdraw their share of goodwill. Vijay और संजय जो कि पुराने पार्टनर्स हैं एंड अजय जो कि नया पार्टनर है, तो अजय जो भी अमाउंट goodwill की लेकर आया है वो विड्रॉ कर लेंगे विजय और संजय, जितना भी उनके हिस्से में आएगा अजय के द्वारा लाई गई goodwill. Provide necessary journal entries. तो सबसे पहले सबसे पहले तो जो अमाउंट कैश में लाई जाएगी उसका, उसकी जर्नल एंट्री कर लेते हैं in the books of the firm of firm. सबसे पहले जो अजय लेकर आया है कैपिटल प्लस goodwill की अमाउंट, उसके लिए जर्नल एंट्री क्या पास की जाएगी, वही पास कर रहे हैं। कैश account डेबिट, कैश में तीस हजार तो वो अपनी कैपिटल के लेकर आए थे, तीस हजार रुपये तो अपनी कैपिटल के लेकर आए थे, प्लस में जो रिक्विजिट अमाउंट goodwill की वो है पांच हजार, पांच हजार रुपये goodwill के भी लेकर आए थे। तो कैश account डेबिट बाय तीस प्लस पांच पैंतीस हजार, goodwill की अमाउंट का पैसा फर्म के अंदर आया थर्टी फाइव थाउजेंड। उसके बाद में टू अजय's कैपिटल, अजय की कैपिटल के लिए कितना पैसा आया है इसके अंदर, वो है तीस हजार एंड बाकी अमाउंट है premium for goodwill, premium for goodwill पांच हजार रुपये, प्रीमियम फॉर goodwill पांच हजार रुपये कैश में लेकर आए हैं अजय। अब इसके बाद, इसके बाद में ये जो प्रीमियम फॉर goodwill की अमाउंट है इसको हम नए पार्टनर्स के अंदर डिस्ट्रीब्यूट करने वाले हैं, क्योंकि जब भी कोई नया पार्टनर goodwill का पैसा लेकर आता है तो वो पुराने पार्टनर्स अपने उसमें डिस्ट्रीब्यूट कर लेते हैं अपने सेक्रीफाइसिंग रेशियो के अंदर, क्योंकि नए पार्टनर के आने से जितना उनको सुपर प्रॉफिट का लॉस होता है या goodwill का लॉस होता है वो फिर वो कैश में रिसीव करते हैं नए पार्टनर से, एंड नया पार्टनर वो अमाउंट कैश में लेकर आता है और वो फिर अपने accounts में डिस्ट्रीब्यूट कर लेते हैं। तो चलिए इसको डिस्ट्रीब्यूट कर लिया जाए।
प्रीमियम फॉर goodwill पाँच हजार टू दो पार्टनर्स कौन कौन है, आ, विजय एंड संजय, विजय एंड संजय। अब ये जो goodwill की पाँच हजार रुपये की अमाउंट है ये कौन से रेशियो में डिस्ट्रीब्यूट होगी, इसके ऊपर बात कर लेते हैं। ये डिस्ट्रीब्यूट होगी सेक्रीफाइसिंग रेशियो के अंदर, सेक्रीफाइसिंग रेशियो के अंदर। एंड सेक्रीफाइसिंग रेशियो क्या होता है, Old ratio minus new ratio. अगर Old ratio से नया रेशियो कम है तब ऑब्वियसली, आ, पुराने पार्टनर्स को नुकसान हुआ है, सेक्रीफाइस हुआ है। अगर न्यू रेशियो Old ratio से ज़्यादा है तो उस केस में गेन हुआ है, तो वो ऑटोमेटिकली आपकी जर्नल एंट्री में वो एडजस्टमेंट दिखाई देगी। तो सबसे पहले आप सेक्रीफाइसिंग रेशियो निकाल लीजिए विजय का। Old ratio हमको दिया गया है three by five and new ratio है टू बाई फोर। पाँचों का बीस, पाँचों का बीस, चार तीन बारह, चार पाँच बीस, पाँच दूनी दस, दो बाई बीस। एंड, uh, उसके बाद में विजय का मैंने निकाल दिया, संजय का मैं यहाँ पर कैलकुलेट कर देता हूँ। संजय का Old ratio है two by five and new ratio है वन बाई फोर। पाँच चौका बीस, चार दूनी आठ, चार पाँच बीस, पाँच, थ्री बाई ट्वेंटी इसका सेक्रीफाइस। तो विजय का सेक्रीफाइस है टू बाई ट्वेंटी एंड संजय का सेक्रीफाइस है थ्री बाई ट्वेंटी, या फिर टू is to three में इनका सेक्रीफाइस मैं बोल सकता हूँ दोनों का। तो अब टू इज टू थ्री में फाइव थाउजेंड रुपीज़ को तो सिंपली दो हज़ार का, अ, विजय को मिलेगा एंड तीन हज़ार रुपये संजय को मिलेंगे, जो नया पार्टनर goodwill की अमाउंट लेकर आया है वो वाली अमाउंट। तो ये था सिंपल सा फंडा प्रीमियम फॉर goodwill. जब नया पार्टनर लेकर आता है तो वो कैसे डिस्ट्रीब्यूट होता है पुराने पार्टनर्स के अंदर, पुराने पार्टनर्स को उसका क्या बेनिफिट मिलता है, वो इन दो जर्नल एंट्री से आप समझ पा रहे होंगे। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। Shrikant and Raman are partners in a firm sharing profits and losses in the ratio of three to two. Three to two में श्रीकांत और रमन, श्रीकांत और रमन थ्री रेशियो टू में प्रॉफिट एंड लॉस डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। They decided to admit Venkat into partnership. One third के लिए वेंकट को उन्होंने बुला लिया। वन थर्ड के लिए वेंकट आ रहे हैं। वेंकट तीस हजार रुपये कैपिटल के लेकर आ रहे हैं। He also promises to bring in the necessary amount of share of goodwill. तो तीस हजार प्लस goodwill की अमाउंट भी उन्होंने कंफर्म कर दी कि वो लेकर आ जाएंगे कैश के अंदर। तो फर्म की जितनी भी goodwill होगी एंड वेंकट का शेयर है वन थर्ड, तो उस केस में वन थर्ड से मल्टीप्लाई करके आप फर्म की goodwill, फर्म की goodwill को जब वन थर्ड से मल्टीप्लाई करेंगे तो वेंकट का कितना शेयर बनेगा goodwill का, उतना वेंकट लेकर आएंगे अपने साथ में। एंड जर्नल एंट्री पिछले क्वेश्चन में जैसे की है तो सेम टू सेम वैसे ही जर्नल एंट्रीज की जाएंगी। अब उसके बाद में on the date of admission the goodwill has been valued at rupees twenty four thousand, यानी अब ये फर्म इन्होंने आपको goodwill की वैल्यू भी दे दी ट्वेंटी फोर थाउजेंड, जिसमें से वन थर्ड शेयर के लिए वेंकट आ रहे हैं तो वेंकट लेकर आएंगे आठ हजार रुपये की goodwill. तो कैपिटल प्लस goodwill का अड़तीस हजार रुपये टोटल वेंकट लेकर आएंगे। And the goodwill account already appears in the books at rupees twelve thousand. जो बुक्स के अंदर जो भी goodwill दिखाई देती है, जिस दिन कोई नया पार्टनर फर्म के अंदर एंटर कर रहा है उस दिन बुक्स के अंदर यानी बैलेंस शीट के अंदर कोई goodwill की अमाउंट दिखाई दे रही है तो उसका सिंपल सा एक ट्रीटमेंट करना है आपको, ओल्ड पार्टनर्स में उसको Old Ratio के अंदर राइट ऑफ कर देना है। तो यहाँ पर ओल्ड पार्टनर हैं आपके Shrikant and Raman to goodwill. जो भी बुक्स के अंदर अगर अपीयर कर रही है तो बारह हजार को आप थ्री इस टू टू में डिस्ट्रीब्यूट कर दीजिए, जो कि बनेगा चौबीस सौ चौबीस थी बहत्तर, बहत्तर सौ एंड अड़तालीस सौ। बारह हजार की goodwill आपकी बुक्स के अंदर जो दिखाई दे रही है वो सबसे पहले राइट ऑफ कर देना जब भी आपको दिया हुआ हो। फिर उसके बाद में Venkat brings in the necessary amount for his share of goodwill, जो कि चौबीस हजार divide by one by multiply by one by three, eight thousand rupees, and agrees that the existing goodwill account can be written off. यानी ये जो एग्जिस्टिंग goodwill account है ये आपको राइट ऑफ करना है। अगर क्वेश्चन में स्पेसिफिक कहता है कि राइट ऑफ करना है तब तो राइट ऑफ करना ही करना है, अदरवाइज भी राइट ऑफ करना है। लेकिन अगर ये कह दे कि ये एज it is रहेगा बुक्स के अंदर, तब आप इसको राइट ऑफ करने को रहने देना, इसको फिर फुल वैल्यू पे रेज किया जाएगा, जो कि आने वाले क्वेश्चन में हम पढ़ने वाले हैं।
और बाकी दो एंट्री जो है वो कैश जो लेकर आएगा एंड goodwill डिस्ट्रीब्यूट किया जाएगा सेक्रीफाइसिंग रेशियो के अंदर, वो सेम टू सेम है जो कि पहले क्वेश्चन के अंदर की गई है। बस ये कि ये राइट ऑफ वाली एंट्री इस क्वेश्चन के अंदर एक्स्ट्रा थी जो मैंने आपको बता दी। चलिए, Ahuja and Barua are partners, A and B are partners in the firm sharing profits and losses in the ratio of three to two. They decided to admit Chaudhary into partnership for a one-fifth share of profits. They decided to admit Chaudhary, they decided to admit Chaudhary into partnership for one-fifth share of profits. एक सी पार्टनर है, उसको वन फिफ्थ शेयर के लिए एडमिट किया जा रहा है। Which he acquires equally from Ahuja and Barua, जो कि इक्वली लिया जाएगा आहूजा से एंड बरुआ से, ठीक है। One tenth one tenth. Goodwill is valued at thirty thousand, firm की goodwill है तीस हजार की। Chaudhary brings rupees sixty thousand capital, तो कैपिटल का पैसा तो लेकर आ रहे हैं जो सी नए पार्टनर आ रहे हैं, पर goodwill का पैसा वो नहीं लेकर आ रहे। No goodwill account exist in the books of the firm, firm के बुक्स में कोई भी goodwill account नहीं है, यानी आपको राइट ऑफ करने की जरूरत नहीं पड़ेगी। सिंपली आपको जो नई goodwill की अमाउंट है बस वही फुल वैल्यू पे रेज करनी है। No goodwill account exist in the books of the firm, goodwill account is to be raised at full value. Question के अंदर कहा भी गया यही है कि goodwill account को पूरी वैल्यू के साथ रेज कर देना, पूरी वैल्यू का मतलब है तीस हजार रुपये। Record the necessary journal entries. तो ये वाला क्वेश्चन कर लेते हैं। सबसे पहले तो सी जो आ रहा है वो कितना पैसा लेकर आ रहा है, कैश सिक्सटी थाउजेंड रुपीज वो लेकर आ रहा है, एंड प्रीमियम goodwill के नाम पर वो कुछ भी नहीं लेकर आ रहे हैं, तो simply cash to C's capital, simply सोलह हजार रुपये कैपिटल लेकर आ रहे हैं, तो कैश टू कैपिटल, ये एंट्री तो बच्चे बच्चे को याद होती है, cash to capital. And his capital, and उसके बाद में goodwill का कोई भी पैसा वो लेकर नहीं आ रहे हैं, तो उस केस में आपको क्या करना है, जो goodwill की अमाउंट है तीस हजार उसको पूरी वैल्यू पे रेज करना है जर्नल एंट्री में। goodwill थर्टी थाउजेंड, क्यों रेज करना है वो भी बता रहा हूँ। Goodwill thirty thousand to A's to B's, इनको पुराने रेशियो में थ्री टू टू में, तो अठारह एंड बारह, ये फुल वैल्यू पे हमने goodwill को रेज कर दिया।
Raised for goodwill, cash to C's capital and goodwill को फिर हमने पूरा रेज कर दिया। एंड अब लास्ट में क्या करना है, जब भी ये वाला केस हो कि नया पार्टनर goodwill का पैसा नहीं लेकर आ रहा है, तो उस केस में जो goodwill का अमाउंट है जो उसके हिस्से में आता है वो वाला अमाउंट उसकी कैपिटल से एडजस्ट किया जाता है, यानी उस जितनी भी कैपिटल वो लेकर आया है उसकी कैपिटल में से वो अमाउंट एडजस्ट की जाती है। तो वही हम अब करने वाले हैं। वैसे तो इस क्वेश्चन के अंदर आपको यहीं तक काम करना है कि goodwill account is to be raised at full value, लेकिन जो न-, अ, पुराने पार्टनर हैं वो इस बात में संतुष्टि नहीं दिखाएंगे कि जो नया पार्टनर आ रहा है वो फर्म की goodwill इंजॉय भी करेगा लेकिन goodwill के नाम का पैसा नहीं लेकर आ रहा है। तो उस केस में आपको क्या करना है, जो, जो goodwill फुल वैल्यू पे रेज की गई है, अब एक काम करना है, इस goodwill को राइट ऑफ कर देना है सभी पार्टनर्स की कैपिटल में, A's capital, B's capital, C's capital to goodwill, बस ये काम करना है। एंड ये वाली अमाउंट जो है ये न्यू रेशियो के अंदर आपको राइट ऑफ करनी है, न्यू रेशियो जो कि आपको दिया हुआ होगा क्वेश्चन के अंदर। तो यहाँ पर अगर नहीं दिया गया है तो इसका मतलब आपको ये क्वेश्चन यहीं तक छोड़ देना है, लेकिन अगर यहाँ पर आपको न्यू रेशियो भी दे देता क्वेश्चन के अंदर, तब आप इसको न्यू रेशियो में राइट ऑफ कर देते एंड आप फाइंड आउट करेंगे कि ऑटोमेटिकली वो अमाउंट एडजस्ट हो गई है जो नया पार्टनर goodwill के लिए नहीं लेकर आया, वो आप क्वेश्चन में देख पाएंगे, जो कि मैंने अगले क्वेश्चन में आपको दिखाया है। चलिए इस क्वेश्चन में आपको वो पॉइंट समझ में आ जाएगा। A and B are partners sharing profit and losses equally. A और बी जो हैं दो पार्टनर हैं जो कि इक्वल प्रॉफिट शेयरिंग करते थे। And the new ratio is fixed at 432। एक नया पार्टनर आया, फिर न्यू रेशियो जो हुआ वो 4 3 और 2 का रेशियो में डिसाइड हुआ। C is unable to bring anything for goodwill but brings rupees 25,000 as capital. तो सी है वो कैपिटल लेकर आया है, तो इसकी journal entry cash to capital, पहली एंट्री आपकी कंप्लीट पच्चीस हजार रुपये से। Goodwill of the firm is valued at 18,000, 18,000 की goodwill है, प्लस में जो सी है वो कोई goodwill की अमाउंट नहीं लेकर आ रहा है, क्वेश्चन के अंदर साफ साफ लिखा है। तो give the necessary journal entries assuming that the partner do not want goodwill to appear in the book balance sheet. जब goodwill बैलेंस शीट में नहीं दिखानी है तो उस केस में अब क्या करना है, अब पहली एंट्री तो सेम रहेगी कैश टू कैपिटल, दूसरी एंट्री जो है वो भी सेम रहेगी जिसमें फुल वैल्यू पे रेज किया जाएगा goodwill को। Goodwill to A to B and full value है एटीन थाउजेंड, हाफ हाफ यानी नाइन थाउजेंड नाइन थाउजेंड। अब लास्ट में क्या करना है, अब तीनों पार्टनर्स के अंदर goodwill को राइट ऑफ करना है, जो कि है A's, B's and C's and to goodwill अठारह हजार। एंड नया रेशियो में राइट ऑफ करना है जो कि है फोर थ्री टू, यानी eight thousand, six thousand and four thousand. अब ये करने का बेनिफिट क्या हुआ, ए की कैपिटल जित नाइन थाउजेंड रुपये से बढ़ी थी, आठ हज़ार से घट गई, यानी एक हज़ार रुपये का इसको बेनिफिट मिल गया, जो कि इसको नए पार्टनर से goodwill करना, goodwill के नाम पर मिलना था। बी की कैपिटल नाइन थाउजेंड से बढ़ी, छः हज़ार से घटी, तीन हज़ार का बेनिफिट इसको मिल गया, यानी टोटल चार हज़ार का बेनिफिट इनको मिल गया, जो कि नए पार्टनर के हिस्से में आता था। अठारह हज़ार में से चार हज़ार रुपये goodwill के नाम के नए पार्टनर को लेकर आने ही आने थे, जो कि वो नहीं लाया। अब नहीं लाया तो इतना अमाउंट उसकी कैपिटल में से डेबिट कर दिया गया चार हज़ार रुपये का। तो ये था जबकि नया पार्टनर goodwill की अमाउंट नहीं लेकर आता है और पुराने पार्टनर्स goodwill को बुक्स में दिखाई भी नहीं आ, रखना चाहते, दि, दिख, दिखाना नहीं चाहते बुक्स के अंदर, तो उस केस में ये वाली एंट्री पास की जाती है। सबसे पहले goodwill को फुल वैल्यू पे रेज किया जाता है, उसके बाद में नए रेशियो में नए पार्टनर को भी इंक्लूड करके उसको राइट ऑफ कर दिया जाता है एंड ऑटोमेटिकली ये एडजस्टमेंट पास हो जाती है। तो ये था आज की आज की क्लास का पूरा क्रक्स। एंड इसके बाद अब रीवैल्यूएशन जैसे टॉपिक्स को हम टच करेंगे अगली क्लास में, एंड Admission of Partner को जल्द से जल्द कंप्लीट किया जाएगा आने वाली एक से दो क्लासेस के अंदर। तो thank you दोस्तों।